मैं काठिया वारी एक ऐसी फिल्म है जो फिमेल सेंट्रिक फिल्म होने के बाव जोद इसको अच्छी कास स्कीन समलने वाली है पोस कोवीड में हिंदी मार्केट में ये मुझे लगता है थर्ड या फोर्थ बिगेस्ट फिल्म है वो इसलिए क्योंकि सबसे बड़ी फिल्म थी कोवीड के बाद की सुलिवन शी यह हम भूल नहीं सकते हैं उसके बाद 80 थी भी बड़ी फिल्म थे लेकिन वो उस हिसाब से नहीं चल पाए जिस हिसाब से हम उसका अंतिजार करेते तो थर्ड बिगेस्ट फिल्म है गंगोबाई काठ्यावारी जो आकई में एक ऐसी फिल् और आलिया भट की जो पिछली कुछ फिल्म है थी जैसे कि कौन सी थी वो सड़क टू थी इसके लावा वर्ण दोनी के सब कुन सी फिल्म थी वो कलंक पैसी था मतलब अम ना रहे वो दोनों फिल्म नहीं चले थी है ना तो यहां पर यह जू फिल्म है आलिया बड़ की यह गेम चेंजर साबित हो सकती है और बोलते हैं ना साथ तो खोन माफ यानि कि जो भी आलिया बड़ ने जो भी परफॉर्मेंस की थी पिछले कुछ दोनों फिल्मों में हम सब भूल जाएंगे यह अगर यह फिल्म है उन्होंने काम या परफॉर्मेंस की है तो वैसे बहुत वो देखकर मुझे ताली बजाने का दिल किया मैं सीरियसली बात कर रहा हूं और अब यह कहा जो रहा है पचीस फ़रवरी 2022 को रिलीज सुने वाले इस फिल्म को 3000 प्लस स्क्रीन्स मिलने वाले हैं यह फिल्म उस तेजी से अवतने महिनत कर रहे कि यह 3000 स्क्रीन्स ले ले हिं हिंदी मार्केट में सुरीबंशी को 3600 स्क्रीन्स मिली थी 83 को 3400 के आसपास और इस फिल्म को 3000 स्क्रीन्स मिल सकती है और ऐसा हुआ तो मान लीजिए कि बॉलिवुड में 5000 के आसपास से स्क्रीन्स बची हैं 55000 थी पहले बाकिस स्क्रीन्स जो बटेंगी वो दो फिल्मों में बटेंगी वली माई जो 24 को आ रही है पहले दिन वली माई को अच्छी स्क्रीन्स मिलेगी हिंदी मार्केट में दूसरे दिन उसका जो एक इशू है जरूर होने वाला है गंगोबाई काथ्यावारी से वो यो यूटूब पर या टीवी पर आती लिए डव में अब सब साथ में रिलीज होने लगी है तो सिसी बात है स्क्रीन्स के लफड़े हो गई और स्क्रीन्स के लफड़े कैसे होते हैं मैं आपको एक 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 जामपल के तौर पर बता रहता हूं यह एक ऐसा इसको आप कुछा चलेगी नहीं लेकिन उनके पास और एक फिल्म का ऑप्शन हा हॉलिवुड की फिल्म का तो यह शर्वल सीरा सीरा बोल रहे है एक्जामपल दे रहा हूं मैं करके शोरेटी मां समझेगा कि तुमने अगर मेरी बंटी और बबले टू नहीं दीखाई तो मैं तुमें विराज नहीं दूगा मैं तुमें टाइगर्थी नहीं दूगा मैं तुमें पठान लहीं दूगा और तुम रहे एक हॉलिवुड फिल्म के साथ जो भी करना है करो फिर तुम तीनों चारो फिल्म तुमाई हाथ से चली जाएगी तो जख मारके उस थेटर वालों को बंटी और बबली टू दिखाने ही पड़ेगी और उसे हफते दो हफते तक थेटर में रखना पड़ेगा चाहे एक पबलीक है दो पबलीक है पबलीक ना अब ही आये क्योंकि अगर उसने बंटी और बबली टू के जगा किसी होलिवड फिल्म को दी तो उसको पठान टाइगर थी बाकी और फिल्म में यह शाच की नहीं मिलेगी तो यह ट्विस्ट होता है तो इसलिए थेटर वालों के उपर भी बहुत बहुत प्रेशर होता तो को रखे रहेंगे और जात शर्जू से देंगे आई हो अप समझे रहा हूं कि मेरा कहने का मतलब क्या है देखना होगा जरूरी होगा दर्चस्प होगा यह वरी माई को कितनी स्क्रिंस मिलते कि अभी तक पुष्पा स्लिपर हीट हो गया चनक और खिलाडी को उतना वर्सिस नौत का बैटल होगा जिस बैटल के बारे में हमको लोग बाते करते थे कुछ साल पहले कि ऐसा हो सकता है मैंने 2017 में कह दिया था साउथ भारी पढ़िने वाला है हिंदी फिल्म इंडस्ट्री पर बॉलिवड पर आज वह हो रहा है चोड़ कितने दोस्तों आपको क किते शोक में लगी अपडेट दोस्तों बताएगा एंड गार्टेवरी इस प्लानिंग तुरीजिन 3,000 प्लस स्क्रीन हो एक्साइटे आर यू डू लाइट उस नो वीडियो अच्छा लगा तो इस वांको सब्सक्राइब करना ना भूलेगा